तो इस क्वेश्चन में हमें dy by D x निकालना है और आपको फंक्शन दिया गया है जो भी आपके सामने है टू एक्स। एक तो तरीका है कि हम क्या कर लें, y as a subject बना लें, लेकिन ज़रूरी है क्या ये करने के लिए? नहीं, ठीक है। विदाउट हम लोग सब्जेक्ट बनाए भी कर सकते हैं, जैसे इम्प्लिसिट फंक्शंस को आप करते हो। इम्प्लिसिट फंक्शन का मतलब क्या होता है? Those functions in which y को हम कभी सब्जेक्ट नहीं बना सकते हैं। खैर, तो हमें x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है, तो d by d x of two x L H S, जो भी है एल एच एस में पूरा, and d by d x of R H S. तो हमने क्या किया, simply d by d x लिख लिया, या यहां लिखेंगे differentiating with respect to x, ठीक। अब क्या होगा, यहां पे एल्जेब्रा लग जाएगी डिफरेंशिएशन का, तो ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा d by d x of two x और plus d by d x of d by d x of three y, that is equals to, और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है आपका, कॉस एक्स होता है। यहां पे टू कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, d by d x of x हो जाएगा, प्लस थ्री बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा d y by d x that is equals to cos x. तो आपका यहाँ पे d x by d x one हो गया, तो टू इंटू वन टू हो गया, plus three d y by d x that is equals to cos x. तो आपको निकालना क्या है, d y by d x निकालना है। D y by d x को सब्जेक्ट बना लीजिए सिंपली, तो that is d y by d x, ठीक है। तो टू को आप उधर ले जाओगे तो क्या हो जाएगा, थ्री टाइम्स, तो इधर रहेगा cos of x minus two, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे आप, थ्री से डिवाइड कर देंगे, तो थ्री से जब डिवाइड करेंगे तो थ्री यहां से चला जाएगा, थ्री आपका इस साइड में आ जाएगा। तो ये सिंपली आपका d y by d x हो गया, ठीक। इसके बाद हम लोग फर्दर सिंप्लीफाई करने लायक कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक है, तो इसी स्टेप में हम लोग आंसर छोड़ देंगे।